हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। फर्स्ट टाइम विजिट किया है जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड कल के दिन की बात करें तो यस, इस चैनल के ऊपर एक एक्स्ट्रा वीडियो आने वाला है, तो रिमाइंडर सेट करके रख लेना, कल का वीडियो गलती से भी मिस नहीं करना है। तो चलिए फिलहाल तो इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। आज की तारीख की बात करें तो आज है फोर्टीन्थ अप्रैल, राइट। बाज़ार तो यहाँ पे बंद है। एंड दोस्तों मैं आपको, अ, बताना चाहूँगा कि कल का दिन मतलब पंद्रह अप्रैल, सो हमारे ShareMarket के लिए कल का दिन भी बहुत ही कीमती रहने वाला है। अभी ये बात मुझे भी पता है कि सैटरडे है, मार्केट क्लोज है। संडे की भी बात करें सोलह अप्रैल, तभी भी बाज़ार यहाँ पे क्लोज है। बट ओवरऑल अगर मैं यहाँ पे बात करूँ दोस्तों तो जो कल का दिन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। अभी बाज़ार बंद है तो हमें रिएक्शन ऑब्वियसली सत्रह अप्रैल को मतलब मंडे के दिन देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। किस चीज़ की यहाँ पे मैं बात करने जा रहा हूँ दोस्तों, तो H D F C bank. Yes दोस्तों, H D F C bank के क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स हम लोग को पंद्रह अप्रैल को देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। ये SHARE आपके पास नहीं भी होगा फिर भी मैंने आपको मल्टीपल टाइम आपको बोला है, आपको इस कंपनी को यहाँ पे मतलब ज़रूर मतलब ट्रैक पे रखना तो पड़ेगा ही पड़ेगा, ऑप्शन नहीं है, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपनी। इनफैक्ट मैंने इसके ऊपर वीडियो भी बनाया था कि H D F C bank अगर देखा गया तो ShareMarket का एक्चुअल में नंबर वन कंपनी है, रिलायंस तो बोलने के लिए, ऐसा क्यों, तो आप चाहो तो उस वाले वीडियो को देख सकते हो। So H D F C bank की अगर हम लोग बात करें तो बहुत ही क्रूशल नंबर्स यहाँ पे इनके रहने वाले हैं, क्योंकि निफ्टी फिफ्टी की अगर हम लोग बात करें, राइट, आप सभी लोगों को पता ही है फाइनेंशियल सेक्टर का बहुत बड़ा योगदान निफ्टी फिफ्टी में यहाँ पे होता है। एंड उसका जो ड्राइवर है, हम लोग ज़रूर कह सकते हैं bank Nifty, and bank Nifty का ड्राइवर कौन है, तो ultimately H D F C bank. So इसको तो मैं मल्टीपल टाइम्स यहाँ पे कवर कर चुका हूँ। एंड इंपॉर्टेंट क्यों बनता है H D F C bank के इस वक्त के नंबर्स, तो आप सभी लोगों को तो पता ही है, जैसे कि, अ, हमारा आई टी इंडेक्स, राइट, मतलब आई टी स्टॉक्स देख सकते हो कि कल के दिन हम लोग को कितने गिरते हुए देखने को मिला, सवा दो परसेंट की गिरावट थी आईटी इंडेक्स में। पूरे आईटी सेक्टर में तबाही ही तबाही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली थी, राइट। नो डाउट हम कह सकते हैं यहाँ पे, अ, टीसीएस के नंबर जैसे देखने को मिले, इन्फोसिस के नंबर जैसे देखने को मिले हैं, राइट। इसके चलते जो बाजार ने कंक्लूजन दिया है वो हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिला है। एंड वेटेज की बात करें तो आप सभी लोगों को यहाँ पे पता ही है कि आईटी सेक्टर का जो वेटेज है वो कितना है, लगभग fourteen point eleven percent, right. And उसी के साथ साथ फाइनेंशियल सर्विसेज का वेटेज कितना है, उससे भी डबल, ऑलमोस्ट थर्टी एट परसेंट। सो इसीलिए हम लोग कह सकते हैं कि आईटी सेक्टर से इंडियन मार्केट को कुछ खास परफॉर्मेंस अभी देखने को नहीं मिला एंड शायद से अभी उम्मीद भी नहीं है।
पर अभी फाइनेंशियल सेक्टर की ओर, फाइनेंशियल सर्विसेज की ओर हर किसी की निगाहें टिकी हुई है। एंड इसी से रिलेटेड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो HDFC बैंक की ओर लगातार यहाँ पे देखा जाने वाला है। सो HDFC बैंक की अगर मैं बात करूँ तो आप सभी लोगों को पता भी है कि कंपनी के ट्रेलर्स भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिले थे, राइट। ट्रेलर मतलब क्वार्टर फोर के जो अपडेट रहते हैं, राइट, एक्सट्रैक्टेड नंबर्स आप चाहो तो ऐसा बोल सकते हो, राइट, वो देखने को मिले थे। एंड उस नंबर को हम कह सकते हैं बाजार ने थोड़ा सा ही ओके ओके थम्स अप यहाँ पे दिया था। एक्चुअल नंबर्स में हम लोग को यही देखना होता है कि एनपीपी, एनपीपी मतलब एनपीए कैसे है, प्रॉफिट कैसा है, प्रोविजन की क्या स्थिति है, एंड उसी के हिसाब से कंक्लूजन ड्रॉ किया जाएगा कि HDFC बैंक का परफॉर्मेंस कैसा रहा है। एंड HDFC बैंक का जिस तरीके का परफॉर्मेंस रहेगा आपको पता ही है, एंटायर बैंक निफ्टी के ऊपर भी हम लोग को उसका प्रभाव पड़ते हुए देखने को मिलेगा। एंड बैंक निफ्टी जिस प्रकार से चलता है हमारा मार्केट भी चलेगा, इसीलिए नंबर वन स्टॉक बोला जाता है। रिलायंस में कुछ भी हो जाता है, राइट, तो सिर्फ रिलायंस ही ऊपर नीचे होता है, बट HDFC बैंक को अगर कुछ हुआ तो एंटायर बैंक निफ्टी में हम लोग को ऊपर नीचे होते हुए देखने को मिल जाता है। तो इसलिए मार्केट का बहुत कीमती स्टॉक यहाँ पे माना जाता है एंड उसके नंबर्स हम लोग को यहाँ पे कल देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। सो आप सभी लोगों को यहाँ पे पता ही है कि आईटी सेक्टर की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, तो TCS के नंबर हम लोगों ने देख लिए, इन्फोसिस के भी नंबर देख लिए। इन्फोसिस के नंबर्स ने तो थोड़ा सा ज़्यादा निराश किया, हम लोग ऐसा यहाँ पे बोल सकते हैं। एंड उसी तरीके से अगर हम लोग बात करें तो कल बैंक्स की भी बात करें तो HDFC बैंक के नंबर देखने को मिलेंगे। तो इसका थोड़ा सा मैं एक आप लोगों को एक मज़ेदार बात बताना चाहूँगा। कौन सी मज़ेदार बात? अभी आईटी में नंबर वन कौन है? TCS मार्केट कैप के हिसाब से। सेकंड कौन है? इन्फोसिस। सो दोस्तों यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा कि TCS के नंबर जैसे आते थे ना, उससे बेटर इन्फोसिस के नंबर आते थे, राइट। मतलब मैं रिसेंट क्वार्टर की बात कर रहा हूँ, लंबी अवधि की बात करें तो ऑब्वियसली TCS ने ही बाजी मारी, इसलिए तो नंबर वन पे है। बट रिसेंटली कुछ पिछले छः सात क्वार्टर की बात करें तो इन्फोसिस ना एक स्टेप आगे रहता था, किससे? TCS से। बट इस वक्त की बात करें तो इन्फोसिस यहाँ पे इतना कुछ खास इसने नहीं किया। तो यही सेम स्टोरी है ना दोस्तों HDFC बैंक के लिए भी है। सो HDFC bank number one पे, सेकंड नंबर पे कौन है? ICICI bank. And fast grow हम लोग को यहाँ पे ICICI बैंक के देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो, अभी तक का जो ट्रैक रिकॉर्ड रहा है, ट्रैक रिकॉर्ड मतलब HDFC बैंक के नंबर कैसे रहे थे इस वक्त के, मतलब इसके पहले के पिछले चार पाँच छः क्वार्टर की बात करें तो ओके ओके परफॉर्मेंस देखने को मिला है। मतलब ऐसा कोई बोलते हैं ना धमाका नहीं देखने को मिला, मतलब नंबर्स देखने को मिला, हम बोले कि ठीक है चलता है, okay fine. But ICICI bank ने लिटरली धमाके किए थे, एक नहीं दो नहीं बल्कि तीन तीन चार चार धमाके किए थे। एंड इसीलिए तो ICICI बैंक इतना ज़बरदस्त तरीके से हम लोग को ग्रो होते हुए देखने को मिला। कोटक महिंद्रा बैंक सेकंड हुआ करता था, ICICI तो थर्ड नंबर पे था, बट आज देख सकते हो ICICI सेकंड नंबर पे आया एंड बहुत शानदार नंबर के साथ। सो, इस वक्त क्या बैंकिंग सेक्टर में भी, जैसे कि आईटी सेक्टर में हम लोग को चीज़ें देखने को मिली है कि जो सेकंड नंबर वाला अच्छा करता था वो थोड़ा सा इस वक्त पुअर किया है, तो इस वक्त बैंकिंग सेक्टर में क्या होता है ये देखना भी इंटरेस्टिंग रहेगा कि क्या ICICI बैंक अपनी जो रफ्तार है उसको बरकरार रखेगा। ये तो ICICI बैंक के नंबर आएंगे तब पता चलेगा, इनके नंबर भी सैटरडे पे ही आते हैं। बट कल के दिन की बात करें तो HDFC बैंक अपने नंबर पेश करेगा। एंड बहुत दिन हो चुके हैं दोस्तों HDFC बैंक ने मतलब थोड़ा सा मतलब बोलते हैं ना बड़ी पारी खेलनी चाहिए अभी। हम भी थोड़ा सा पक चुके हैं कि यहाँ पे पचास साठ सत्तर कभी थोड़ा सा सेंचुरी आप भी लगा दो तो। एंड अगर HDFC बैंक अगर खिल जाएगा ना दोस्तों तो डेफिनेटली हम यहाँ पे कह, कह सकते हैं कि HDFC बैंक के साथ जो कि चेन मैंने आपको बताई कि बैंक निफ्टी भी खुश हो जाएगा, इंटर बैंकिंग सिस्टम में एक मतलब एक उमंग आ जाती है, राइट। बट ये चीज़ें दोनों तरफा चलती है, मतलब अगर HDFC बैंक के नंबर अच्छे नहीं आए उम्मीद के मुताबिक तो डेफिनेटली यही चीज़ बैंक निफ्टी के लिए ख़राब रहेगी एंड यही चीज़ अल्टीमेटली हमारे निफ्टी फिफ्टी को भी डैमेज यहाँ पे करवा सकती है। सो ये तो कॉमन सेंस वाली बात है, अच्छी चीज़ अगर होगी HDFC बैंक की तो ये तीनों इंडेक्स ऊपर जाते हुए देखने को मिलेंगे एंड अगर रिवर्स अगर हुआ तो पॉसिबिलिटी है कि तीनों इंडेक्स हम लोग को नीचे जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। तो इसलिए HDFC बैंक के जब भी नंबर आ जाते हैं ये मतलब इंटायर मार्केट के लिए बहुत ही क्रूशल पार्ट यहाँ पे बन जाता है। एंड जैसे मैंने अभी आप लोगों को कुछ एक मिनट पहले ही बात बोली कि IT sector and financial services इन दोनों का कॉम्बिनेशन से 52% निफ्टी 50 चलता है, राइट। सो उसमें से IT ने तो पूरा निराशा ही फिलहाल तो यहाँ पे दिखाई है, बड़े दिग्गज कंपनीज के ओर से अभी कुछ ज़्यादा उम्मीद देखने को नहीं मिल रही है। तो बैंक्स तो कुछ यहाँ पे चमत्कार दिखा दे, हर कोई यही एक्सपेक्ट फिलहाल कर रहा है। एंड अगर हम लोग रिटर्न्स के प्रोफाइल की भी बात करें पिछले एक साल से तो ठीक है, एक साल में मतलब इक्कीस साढ़े इक्कीस परसेंट की तेज़ी हम लोग को HDFC बैंक में यहाँ पे देखने को मिल रही है। बट स्टिल पाँच साल में जो उनका मेजर टारगेट रहता है ब्लू चिप कंपनी का क्या होता है, हंड्रेड परसेंट, मतलब पैसा एटलीस्ट डबल तो होना चाहिए, तो उस टारगेट से भी थोड़ा सा वो दूर है, 73% के रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं। तो हर कोई उम्मीद लेकर चल रहा है कि HDFC बैंक इस वक्त तो शायद से अच्छे नंबर्स यहाँ पे दिखा दे एंड खुद के अच्छे नंबर्स के साथ साथ बाकी इंटायर मार्केट में भी एक अच्छी रौनक लेकर आ जाए, क्योंकि हम लोग अभी भी अगर देखा गया तो IT का सपोर्ट नहीं है, फार्मा का सपोर्ट नहीं है, राइट, फाइनेंशियल सर्विसेज भी फ्लैट चल, इतना परेशानी के बावजूद भी स्टिल हम साढ़े सत्रह, साढ़े मतलब साढ़े सत्रह अठारह के बीच में चल रहे हैं। सो ये बहुत ही ज़बरदस्त बात है। मतलब मैं एक साल का ग्राफ आपको दिखा दूँ तो मार्केट देखिए ऐसा नहीं कि बहुत धाराशाही होकर नीचे चला गया करके, राइट। तो ये भी एक पॉइंट देखने को मिल रहा है। सो डेफिनेटली अगर HDFC बैंक अगर कुछ अच्छा परफॉर्मेंस कर देता है तो शायद से हम कह सकते हैं कि एक हमारे निफ्टी के लिए एक बहुत अच्छी बात यहाँ पे साबित हो सकती है। सो, अगर हम लोग जाते जाते लास्ट टाइम के भी HDFC बैंक के क्वार्टर के रिजल्ट्स को अगर देखें, देखिए मैं अगेन कहना चाहूँगा इनके नंबर्स तो रहते हैं ग्रोथ वाले ही, अच्छा ही परफॉर्मेंस रहेगा, बट थोड़ा ओवर एक्सपेक्टेशन बाजार एक्सपेक्ट इनसे करता है। सो, अगर आप लोग ओवरऑल परफॉर्मेंस भी देखोगे लास्ट टाइम भी फाइनेंशियल जो प्रॉफिट था HDFC बैंक का वो पाँच हज़ार आठ सौ, छः हज़ार सात सौ एंड कितना था, सात हज़ार आठ सौ था, राइट। मतलब ओवरऑल परफॉर्मेंस अच्छा ही देखने को मिला था। एंड उसी के चलते अगर हम लोग नेट प्रॉफिट की भी बात करें जो साढ़े नौ हज़ार करोड़, ग्यारह हज़ार करोड़, वो भी साढ़े बारह हज़ार करोड़ का ही था। ईपीएस की भी अगर हम लोग बात करें तो वो भी आप देख सकते हो 17, 19, 22, एक साल पहले की बात करें तो ये 18 हुआ करता था, राइट। तो परफॉर्मेंस बहुत दमदार रहता है।
सिर्फ एक्सपेक्टेशन इसी का शिकार ये यहाँ पे होते हैं कि जैसे मैंने आप लोगों को बोला ना कि अरे बहुत दिन हो गए सेंचुरी लगा दो, राइट। कल अगर ये 90 भी स्कोर कर लेते ना तो भी लोगों का मूड खराब हो जाएगा। तो इस प्रकार की चीज़ें देखने को मिल जाती है। बाकी तो धाकड़ बैंक है, आप देख लेना, हमेशा इनका प्रॉफिट हम लोग को ज़बरदस्त तरीके से ग्रो ही होते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सिर्फ एक्सपेक्टेशन, ओवर एक्सपेक्टेशन को क्या ये बीट कर पाते हैं कि नहीं, ये देखना एक इंटरेस्टिंग फैक्टर रहेगा। एंड अगर उन्होंने बीट किया तो बाकी बैंक्स में भी उम्मीद की किरण हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल सकती है। एंड खास करके ये जो बाकी के बैंक्स है, कोटक महिंद्रा बैंक भी अगर आप देखोगे तो पिछले एक साल से ओके ओके ही परफॉर्मेंस रहा है। इन्होंने भी अगर देखा गया तो 100% के रिटर्न्स यूजुअली वो 5 साल में देते हैं, वो भी अभी तक उन्होंने अचीव नहीं किया है। एक्सिस बैंक की भी बात करें तो ऑलमोस्ट सेम परफॉर्मेंस है, सिर्फ आईसीआईसीआई बैंक ही अच्छा कर रहा है क्योंकि उनका इंटरनल परफॉर्मेंस खुद से ही बहुत ही मतलब ज़बरदस्त रहा है। एंड वैल्यूएशन के हिसाब से भी कमाल रहता है, मतलब आप देख सकते हो पी भी उनका 19 के आसपास देखने को मिल जाता है। सो इसलिए यहाँ पे HDFC bank का परफॉर्मेंस अभी कल के दिन देखना बाजार के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे जरूर रहेगा। सो देख लेते हैं नंबर कैसे आते हैं, अगर वक्त मिला तो ज़रूर मैं उस नंबर को कवर करने की पूरी कोशिश यहाँ पे ज़रूर करूँगा। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो ज़रूर लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे ताकि आप ShareMarket को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।